नमस्कार, मैं उज्जवल मिश्रा। रात के नौ बज चुके हैं और आप देख रहे हैं sunnice news का खास कार्यक्रम Chunavi Express, जिसमें पांचों चुनावी राज्यों की हम एक बड़ी खबर दिन भर की बताते हैं और इन पांच राज्यों में क्या कुछ घटा, क्या कुछ हुआ और क्या सियासी समीकरण बदले, उनकी पूरी चर्चा इस बार होती है। जल्दी से हेडलाइंस की बात कर ले तो उत्तर प्रदेश में योगी के मंत्री के स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दे दिया है और अपने साथ तीन और विधायकों को लेकर के गए हैं। वहीं दूसरी हेडलाइन है, एक महीने के अंदर भाजपा के ग्यारह विधायकों समेत सत्रह नेताओं ने पार्टी छोड़ दी है। उसी के साथ UP में अगले तीन दिनों में आ जाएगी भाजपा की पहली सूची, कट सकते हैं कई मौजूदा विधायकों के टिकट। Uttrakhand की बात कर लें तो Uttrakhand में आम आदमी पार्टी ने विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी कर दी है। पुष्कर सिंह धामी ने कांग्रेस के कारनामों और भाजपा के कामों के बीच का मुकाबला किया है, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वहीं गोवा की बात कर लें तो गोवा में शरद पवार ने कहा है कि गठबंधन के लिए कांग्रेस और टीएमसी की तैयारी चल रही है। Punjab Punjab में जो मजीठिया की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद अकाली नेता बोले कि मैंने कभी नहीं भागा था, सिद्धू के खिलाफ चुनाव लड़ने को पूरी तरह से तैयार हैं। वहीं सिद्धू का सियासी धमाका हुआ है। कांग्रेस मैनिफेस्टो से पहले Punjab मॉडल लॉन्च किया है और कहा कि यही मेरा फ्यूचर है, समझौता नहीं करूंगा। सीएम चन्नी की फोटो भी उसमें गायब है। वहीं Manipur की बात कर ले तो Manipur और गोवा में अकेले चुनाव मैदान में जदयू उतरेगी। ललन सिंह ने बोला है कि UP में भी जल्द चिन्हित कर लेंगी पार्टी। वहीं बीजेपी के खिलाफ नारेबाजी हुई है Manipur के अंदर और कांग्रेस के सामने एक नेतृत्व का बड़ा संकट है। Manipur में अब किसी भी दल की राह बहुत आसान नहीं होने वाली। अब इन एक एक खबरों को विस्तार से बात करेंगे और इनके बारे में चर्चा करेंगे कि क्या कुछ घटा है। उत्तर प्रदेश से पहली खबर, योगी सरकार के मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने आज इस्तीफा दे दिया है। समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं और अपने समर्थन में कई विधायकों का इस्तीफा लेकर के गए हैं। वहीं अखिलेश यादव ने भी उनका स्वागत किया है पार्टी के अंदर और कहा है कि बाईस में अब मेला होवेगा। आपको बता दूं कि इससे पहले दो हज़ार सत्रह में जब विधानसभा चुनाव थे, उससे ठीक एक साल पहले दो हज़ार सोलह में स्वामी प्रसाद मौर्य ने बहुजन समाज पार्टी को छोड़ा था। उस सरकार में भी मंत्री थे बहुजन समाज पार्टी की सरकार में। उसके बाद भाजपा में आए, भाजपा में कहा कि मुझे उचित सम्मान नहीं मिला और उसके बाद अब समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली है। तीसरी बार दल बदल रहे हैं। इसकी जिम्मेदारी केशव प्रसाद मौर्य को सौंपी गई थी और केशव प्रसाद मौर्य इनको मनाने में नाकामयाब रहे और उसी के साथ बिल्हौर के विधायक समेत दो और विधायकों को अपने साथ ले गए हैं। दूसरी हेडलाइन थी, एक महीने के अंदर भाजपा के ग्यारह विधायकों समेत सत्रह बड़े नेताओं ने पार्टी छोड़ दी है। अब इसके मायने बहुत सारे लगाए जा रहे हैं क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य के इस्तीफे के बाद सात और विधायकों ने भी इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। वहीं ग्यारह जनवरी को भारतीय जनता पार्टी के सत्रह बड़े नेताओं ने समाजवादी पार्टी की सदस्यता ली थी। इनमें जो अब इस्तीफा जिन्होंने दिया है सत्रह विधायकों में वो रोशनलाल वर्मा शामिल हैं, भगवती सागर शामिल हैं, ब्रजेश प्रजापति, ममतेश शाक्य शामिल हैं, विनय शाक्य शामिल हैं, धर्मेंद्र शाक्य शामिल हैं और नीरज मौर्य भी शामिल हैं। रोशनलाल वर्मा ही स्वामी प्रसाद मौर्य का इस्तीफा लेकर के राजभवन गए थे और राज्यपाल को वो इस्तीफा उनका सौंपा है।
स्वामी प्रसाद मौर्य भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा चेहरा थे और नए चेहरा भी थे, बड़ी जिम्मेदारी इनके पास थी, श्रम मंत्रालय इनको दिया गया था और उसी के साथ ये सेवा योजना विभाग भी संभालते थे। इनके आने से जब पार्टी को बहुत फायदा हुआ था, कई सारे समीकरण सधे थे। अब जाने से उतना ही बड़ा भारतीय जनता पार्टी को नुकसान भी होने वाला है। उत्तर प्रदेश से ही एक खबर थी कि अगले तीन दिनों में भाजपा की पहली सूची आ सकती है। इस सूची में चूंकि आज दिल्ली में भी बैठक हुई है, खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वहां मौजूद थे। इस बार बैठक में ये सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि ये तय हुआ है बैठक में कि कई विधायकों को दोबारा टिकट नहीं दिया जाएगा। अब ये पार्टी दोबारा दोहराएगी नहीं और पिछले जो विधायक रह चुके हैं उनमें से कई का टिकट कटेगा। इसके साथ ही परिवारवाद वालों को टिकट नहीं दिया जाएगा, आपराधिक रिकॉर्ड वालों को टिकट नहीं दिया जाएगा, क्षेत्र में जिनकी छवि सबसे खराब है उनको भी टिकट नहीं मिलेगा। और भारतीय जनता पार्टी तीन से चार दिनों के अंदर अपने उम्मीदवारों की सूची भी जल्द जारी कर देगी। आपको लेके चलते हैं Uttrakhand की तरफ। Uttrakhand में आम आदमी पार्टी ने आज विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी कर दी है। आम आदमी पार्टी के Uttrakhand प्रभारी दिनेश मोहनिया ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है और जिनको प्रत्याशी बनाया गया है, जिनके नामों पर चयन हुआ है, उन्हीं को, उनमें से 18 प्रत्याशियों के नाम हैं और उन सभी को बधाई दी है। रायपुर विधानसभा से एक नवीन प्रशाली, जिनका नाम बहुत चर्चा में चल रहा था, इनको प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं Uttrakhand के अंदर एक घाट आंदोलन हुआ था, उससे एक बड़ा नेता बनकर के गुड्डू लाल निकले थे, इनको थराली विधानसभा से प्रत्याशी बना दिया गया है। आपको बता दूं कि आम आदमी पार्टी ने अब तक बयालीस प्रत्याशियों की घोषणा Uttrakhand के अंदर कर दी है। इसी Uttrakhand से एक और बड़ी खबर थी पुष्कर सिंह धामी को लेकर के। पुष्कर सिंह धामी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उसी के साथ पुष्कर सिंह धामी ने बताया कि इस लोकतंत्र के महापर्व में कांग्रेस के कारनामों और भाजपा के कार्यों के बीच इस बार मुका-, मुकाबला होने जा रहा है। वहीं उन्होंने कहा है कि कई सारी अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाई और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा है। कहा कि करप्शन और कांग्रेस दोनों एक दूसरे के पूरक हैं और उसी के साथ कई सारे बयानबाजियां उन्होंने कांग्रेस को लेकर के की हैं, कई सारे तंज कसे हैं। साथ ही कहा है कि काले और खूनी पंजे का जनता सबक जरूर सिखाएगी। बोला कि कांग्रेस की हालत ये हो गई है कि नौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को जाने वाली है। उन्होंने कहा कि एक किताब पढ़ी थी फाउंटेन हेड, ये Uttrakhand में करप्शन की फाउंटेन हेड यानी करप्शन की जननी कांग्रेस है। कई सारे बयान उन्होंने दिए हैं कांग्रेस को लेकर के। उन्होंने कहा कि जनरल बिपिन रावत पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले आज सैनिक हितों की बात करते हैं। बड़ी बयानबाजी की, बड़ी बात कही और उसी के साथ अब सियासी गर्मी और बढ़ गई है, समीकरण दोनों एक दूसरे को साधने में जुट गए हैं। वहीं अब आपको गोवा की तरफ लेकर के चलता हूं तो गोवा में शरद पवार ने कहा है कि मेरी पार्टी की बात दो पार्टियों से चल रही है, कांग्रेस से भी जा सकते हैं और टीएमसी से भी जा सकते हैं, दोनों ही पार्टियां मेरे कांटेक्ट में हैं। अब ये तय करेंगे शरद पवार खुद कि कौन सी पार्टी के साथ वो जाना चाहेंगे। वहीं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करा और कहा कि कांग्रेस और तृणमूल दोनों ही मेरे साथ गठबंधन करने के लिए कह रही हैं। ये माना जा रहा है कि भाजपा को हराने के लिए शरद पवार महाराष्ट्र वाली तर्ज ही अपनाने वाले हैं। उन्होंने कहा है कि यहां महाविकास अघाड़ी जैसा एक बड़ा गठबंधन करने की कोशिश कर सकते हैं वो, और मीडिया से बातचीत में कहा है कि उत्तर प्रदेश में जो चुनाव होने वाले हैं वहां भी अब लोग बदलाव चाहते हैं। साथ ही भाजपा पर निशाना साधते हुए बोले हैं कि उत्तर प्रदेश में जो ध्रुवीकरण की कोशिश कर रही है, राज्य में लोग इसका मुंहतोड़ जवाब देंगे। अब यह माना जा रहा है कि बहुत अहम होगा कि शरद पवार किस पार्टी के साथ जाएंगे। वहीं आपको Punjab की तरफ लेकर के चलें तो Punjab में जो एक अकाली नेता हैं विक्रम मजीठिया, वो पहली बार मीडिया के सामने आए हैं और चंडीगढ़ में उन्होंने पत्रकारों से बात करी है। उन्होंने कहा है कि उन्हें जमानत मिलने के बाद नवजोत सिंह सिद्धू का तो जैसे फ्यूज ही उड़ गया है, क्योंकि सिद्धू के खिलाफ अमृतसर ईस्ट से चुनाव लड़ने के सवाल पर भी उन्होंने अपनी पूरी बेबाकीता से राय रखी है। उन्होंने कहा है कि अगर समर्थक हमारे कहेंगे तो हम इसके लिए तैयार रहेंगे। मजीठिया ने कहा कि इसके बारे में हम बाद में बताएंगे, फिलहाल अभी तो शुरुआत हुई है और ट्रेलर के बाद हम पूरी फिल्म दिखाएंगे। तो ये Punjab से एक बड़ी खबर थी। वहीं Punjab में सिद्धू का भी आज एक सियासी धमाका हुआ है, क्योंकि सिद्धू कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो से पहले Punjab में एक मॉडल लॉन्च किया गया है और उन्होंने कहा है कि मेरा फ्यूचर यही है, अब मैं इस से समझौता नहीं करूंगा। सबसे खास बात यह रही कि वहां के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी की फोटो वहां से गायब रही उस मैनिफेस्टो से, और जो Punjab मॉडल लॉन्च किया है इसमें फोटो गायब है, तो साफ तौर पर मैनिफेस्टो से भी फोटो गायब रहने वाली है, क्योंकि वहां के जो नवजी नवजोत सिंह सिद्धू हैं वो एक बड़ा चेहरा माने जाते हैं और Punjab की राजनीति में एक अहम उनका योगदान रहता है। अब उन्होंने Punjab मॉडल लॉन्च किया है और उसी के साथ सिद्धू ने यह भी कहा है कि पार्टी के जनरल सेक्रेटरी से बात करने के बाद ये सब हुआ है, मैनिफेस्टो जाने से पहले यह उनके पास जाएगा। खास बात यह है कि सिद्धू के जो Punjab मॉडल वाला पोस्टर है उस पर चन्नी की फोटो नहीं रही है और सिर्फ सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी उसमें नजर आ रहे हैं। तो सिद्धू के लिए एक बड़ा सियासी पारी हो सकती है और वहां के जो पार्टी के अंदर की क्लेश है वो सामने निकल करके साफ तौर पर आ रही है। और सिद्धू ने तो ये तक कह दिया है कि Punjab किसी एक का नहीं है, Punjab सबका है और वहां की हाई कमान सिर्फ वहां का मुख्यमंत्री तय नहीं कर सकता है। तो ये Punjab से आज बड़ी खबर थी, बड़ा सिद्धू का सियासी धमाका था। वहीं आपको Manipur की तरफ लेकर के चलते हैं तो Manipur और गोवा में एक बड़ी खबर ये आई कि Manipur और गोवा और उसके साथ साथ उत्तर प्रदेश में भी जदयू अब उतरने वाली है और जल्द ही अपनी पूरी सीटें क्लियर कर देगी, क्योंकि वो ललन सिंह वहां के पूरी देख रहे हैं, क्योंकि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और उसी के साथ पांच राज्यों के चुनाव की घोषणा के साथ जदयू पूरी तैयारी के साथ अब उतर रही है। भाजपा से गठबंधन के सवाल हो सकते हैं इसमें, क्योंकि भाजपा से साफ तौर पर जदयू गठबंधन कर सकती है। तो Manipur और गोवा में तो फिलहाल वो अकेले मैदान में उतरने वाली है। UP में जल्द सीटें चिन्हित करेगी और उसके साथ ही उत्तर प्रदेश में ये देखना अहम होगा कि ये जिम्मेदारी कौन निभाएगा। फिलहाल उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी अनूप पटेल को दी है ललन सिंह ने और उसी के साथ सीट बंटवारे को लेकर के जो केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह हैं उनके साथ बातचीत चल रही है और उसी के साथ बाद में सीटों की संख्या तय हो जाएगी। वहीं Manipur से एक दूसरी बड़ी खबर थी कि बीजेपी के खिलाफ जो एक नाराजगी आ रही है वो सामने आ रही है, क्योंकि Manipur को भारत का एक मणि कहा जाता है। जो वहां के फुटबॉल का एक बड़ा क्रेज लोगों को रहता है, वो वहां साफ तौर पर निकल के आता है। और वहां के मुख्यमंत्री एन बीरेन्द्र सिंह खुद भी एक बहुत ही मशहूर फुटबॉल खिलाड़ी रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री के तौर पर उनकी लोकप्रियता तो थोड़ी कम हुई है, लेकिन जो उनका अपना फुटबॉल का प्लेयर के तौर पर वो जाने जाते हैं उसमें काफ़ी इजाफा हुआ है। वहीं उनके खिलाफ और साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ भी वहां सत्ता विरोधी लहर चल रही है। कांग्रेस चुनाव में इस नाराजगी को वोट बैंक में तब्दील कर लेना चाहती है और कांग्रेस साफ तौर पर इससे बड़ा फायदा उठाएगी, क्योंकि 2017 के चुनाव में भाजपा सिर्फ 21 सीटें Manipur में जीत पाई थी। भाजपा ने छोटे छोटे कई स्थानीय दलों के साथ मिलकर के वहां सरकार बनाई थी और 60 सदस्य विधानसभा में 28 सीट जीतने के बावजूद कांग्रेस को सत्ता से बाहर होना पड़ा था, क्योंकि वहां का जो दल बदल की प्रक्रिया चलती है वो बहुत अहम रहती है और क्षेत्रीय पार्टियों को लोग ज्यादा ध्यान देते हैं। तो ये इन पांच राज्यों से बड़ी अहम खबरें थी। उसी के साथ उत्तर प्रदेश, Uttrakhand, Manipur, गोवा, Punjab, इन सभी चुनावों पर, इनके विधानसभा चुनाव पर हमारी पूरी नजर है, क्योंकि चुनावों में बहुत कम वक्त बचा है और एक एक अपडेट आप sunnice news पर देख सकते हैं। फिलहाल मुझे इजाजत दीजिए, आपको फिर कल इसी वक्त पे मुलाकात होगी। शुक्रिया।